अगर लालू प्रसाद यादव की सोनिया गांधी से किसी भी प्रकार की बातचीत हुई होती तो बिहार कांग्रेस का प्रभारी होने के नाते मुझे इसकी जानकारी होती। लालू प्रसाद ने सोनिया गांधी से बातचीत का जो दावा किया है वह झूठा है। यह सब कुछ बिहार कांग्रेस के प्रभारी भक्त चरणदास बोल रहे हैं और बिहार कांग्रेस के प्रभारी ने लालू प्रसाद यादव को एक प्रकार से झूठा करार दे दिया है। राष्ट्रीय जनता दल से दूर होकर कांग्रेस पार्टी यह दावा कर रही है कि उसके पुराने मतदाता फिर से उसके साथ आ रहे हैं और लालू प्रसाद यादव की पार्टी राष्ट्रीय जनता दल से अलग होने का फैसला बिल्कुल सही था। इन सबसे दूर अब कुशेश्वर स्थान और तारापुर में चुनाव प्रचार थम गया है, लेकिन सामाजिक समीकरण साधने की कोशिश जमीनी स्तर पर अभी भी जारी है। सामाजिक समीकरण के आधार पर कौन सा राजनीतिक दल उपचुनाव में बढ़त बना रहा है, इस मुद्दे पर बातचीत करेंगे और खासकर कांग्रेस पार्टी के उस दावे पर चर्चा करेंगे जिसमें कांग्रेस पार्टी कह रही है कि उससे उसके पुराने मतदाता फिर से उसके साथ आ रहे हैं। वहीं कुशवाहा मतदाताओं का दबदबा है तो कहीं ब्राह्मण मतदाताओं के भरोसे कांग्रेस पार्टी दावा कर रही है। इन सबके बीच राष्ट्रीय जनता दल खुद को विजेता बता रही है। जदयू की तरफ से मुख्यमंत्री से लेकर तमाम सरकार के मंत्रियों को चुनाव प्रचार में लगा दिया गया था। हर जाति के समीकरण को साधने के लिए केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस से लेकर जीतन राम मांझी और मुकेश सहनी तक को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने चुनावी मैदान में उतार दिया था। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर।
कोविड के दूसरी लहर में R T P C R test जो है सो लिए वो लेने के बाद जो है सो दो दिन के बाद रिजल्ट जो है सो इमीडिएट वो हमको अवेलेबल कराए। रिजल्ट में हम पॉजिटिव पाए गए। पॉजिटिव रिजल्ट होने के बाद जो है सो सबसे बड़ी समस्या ये हुई कि अब हम इसका ट्रीटमेंट कहाँ से कराएँ। ये सबसे सबसे परेशानी वाली बात यही हुई। उसके बाद हनुमान जी से हम इस पर कंसल्ट किए, बातचीत किए। बातचीत होने के बाद जो है तो उन्होंने हर एक तरह से सपोर्ट करना शुरू किया। हनुमान ऐप को डाउनलोड करें और इसका बेनिफिट आप उठाएँ।
सबसे बड़ा सवाल इस समय बिहार की राजनीति में यही बना हुआ है कि क्या लालू प्रसाद यादव की सोनिया गांधी से बातचीत हुई थी या नहीं। इसका जवाब समझने के लिए आपको सबसे पहले मौजूदा राजनीतिक परिस्थिति को समझना होगा। लालू प्रसाद यादव की अगर सोनिया गांधी से बातचीत हुई भी होगी तो कांग्रेस पार्टी इस समय इस बात को इसीलिए अनसुना कर रही है क्योंकि उसे ऐसा लग रहा होगा कि चुनाव के वक्त में कई कार्यकर्ताओं के बीच या मतदाताओं के बीच गलत संदेश ना आ जाए, गलत संदेश ना चला जाए या फिर कोई कंफ्यूजन वाली स्थिति ना हो जाए। अगर इसे सामान्य भाषा में बोला जाए तो समझिए कि लालू प्रसाद यादव के अनुसार उनकी बात सोनिया गांधी से हुई है, लेकिन बिहार कांग्रेस के अनुसार सोनिया गांधी से बातचीत नहीं हुई है और कांग्रेस पार्टी का इस बात से इनकार करना इसलिए भी हो सकता है क्योंकि अगर चुनाव के वक्त इस बात का संदेश जाएगा कि राष्ट्रीय जनता दल और कांग्रेस पार्टी तो आने वाले समय में फिर से एक हो जाएंगे, तब इसका प्रभाव कांग्रेस पार्टी के मतदाताओं पर पड़ सकता है।
आपने गौर किया होगा तो कांग्रेस पार्टी बार बार राष्ट्रीय जनता दल पर आरोप लगा रही है कि वह भारतीय जनता पार्टी के साथ चली जाएगी। मतलब कि कांग्रेस पार्टी उन मतदाताओं को अपने खेमे में लाना चाहती है जिसे भारतीय जनता पार्टी की सरकार पसंद तो नहीं है, लेकिन राष्ट्रीय जनता दल को भी वोट देना नहीं चाहता है। इसमें एक बड़ा हिस्सा अगड़ी जाति का है। उपचुनाव में उन अगड़ी जातियों के मतदाताओं को कांग्रेस पार्टी भुनाना चाहती है जो जदयू को चुनना नहीं चाहते और राजद को पसंद नहीं करते। पहले से ही जदयू के खेमे में इस बात को लेकर चिंता है कि भारतीय जनता पार्टी अपने मतदाताओं को जदयू की तरफ ला पाएगी या नहीं। विधानसभा चुनाव के वक्त का समय तो आप सबको याद होगा जब भाजपा के मतदाताओं ने जदयू की बजाय किसी और पार्टी के साथ जाना उचित समझा था और इसका खामियाजा जनता दल यूनाइटेड को चुनाव परिणाम में उठाना पड़ा था। अगर आप बिहार की राजनीति को समझते हैं तो आपको अच्छे से जाति फैक्टर का अंदाजा होगा। तारापुर विधानसभा क्षेत्र की अगर बात करें तो मुसलमानों का वोट लगभग बाईस हजार है और मुसलमान मतदाताओं से राष्ट्रीय जनता दल को उम्मीद है। तो दूसरी तरफ यादव मतदाता पैंसठ हजार की संख्या में है। यह दोनों समाज राष्ट्रीय जनता दल का कोर वोटर माना जाता है। इसके बाद वैश्य समाज बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका में खड़ा हो गया है। लगभग चालीस हजार मतदाता इसी समुदाय से ताल्लुक रखते हैं और सबसे खास बात है कि राष्ट्रीय जनता दल ने इस बार इसी समाज से आने वाले अरुण शाह को अपना उम्मीदवार बनाया है। मतलब कि राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से सामाजिक समीकरणों के भरोसे चुनाव जीतने की पूरी योजना बनाई गई है। दूसरी तरफ जदयू है जिसे कुशवाहा मतदाताओं से बहुत ज्यादा उम्मीद है और कुशवाहा मतदाताओं की संख्या भी लगभग साठ हजार के करीब है। इसके अलावा अन्य पिछड़ी जातियों से जदयू को खासा उम्मीद है, लेकिन कांग्रेस पार्टी की तरफ से जदयू को परेशानी में डालते हुए वहां से राजेश मिश्रा को टिकट दिया गया है। कांग्रेस पार्टी अपने अगड़ी तथा दलित मतदाताओं के गठजोड़ वाले फॉर्मूले पर काम कर रही है। मतलब कि भारतीय जनता पार्टी का जो सवर्ण वोटर है वह यहां जदयू की बजाय कांग्रेस पार्टी के साथ जा सकता है। दूसरी तरफ विधानसभा चुनाव की तर्ज पर ही चिराग पासवान की तरफ से उतारा गया उम्मीदवार भी जदयू के लिए परेशानी खड़ा कर सकता है। चिराग पासवान की पार्टी की तरफ से भी अगड़ी जाति का उम्मीदवार उतारा गया है। इसके बाद कुशेश्वर स्थान विधानसभा क्षेत्र में ब्राह्मण मतदाताओं का प्रभाव रहा है और इसी के कारण अगर आप पुराने परिणामों पर ध्यान देंगे तो वहां कांग्रेस पार्टी बहुत मजबूत स्थिति में रही है, लेकिन फिलहाल उसकी स्थिति ठीक नहीं है। लेकिन अगली जाति में अभी भी कांग्रेस की पकड़ मजबूत मानी जा रही है। राष्ट्रीय जनता दल के लिए यही फायदे की बात है और अगर कांग्रेस पार्टी भाजपा के मतदाताओं को जदयू के पास नहीं जाने देती है तो राष्ट्रीय जनता दल मुस्लिम तथा यादव मतदाताओं के गठजोड़ को लेकर मजबूत स्थिति में रह सकती है। कुल मिलाकर चुनाव के पूर्व यह अनुमान लगाया जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी जनता दल यूनाइटेड मतलब कि एनडीए को नुकसान पहुंचा रही है, लेकिन अब यह तो चुनाव परिणाम ही बताएगा कि कौन किसको नुकसान पहुंचा रहा है और कौन किसको कितना फायदा पहुंचा रहा है। आगे जो कुछ नई जानकारी आएगी उसे हम आप तक पहुंचाएंगे।
इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा। अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए तथा अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हूं प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।